हाई दोस्तो वेलकम बैक टू दा चटपोट टॉइ टीवी मैं आज आपके लिए लेके आ गया हूँ गाइस एक कमाल धमाल माला माल टॉइ जैसे दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हो यह एक स्ट्रीट बाइसाइकिल तो गाइस यह एक एलेक्ट्रिक बाइसाइकिल होती है तो इसे मैंने पॉचेस किया था flashcard से फिल्प कार्ट से देख सकते हो आप इस तरह की foldable bicycle मिल जाती है हमें और इसके साथ एक rider भी मिल जाता है आपको मैं box दिखा देता हूँ यह देख सकते हो आप इसका box तो गाइस इसका price भी देख लेते हैं भी यह देख सकते हो दोस्त तो आप यह है फ्लिप कार्ट इसका प्राइज है 298 रुपीज तो गाइस आज हम करेंगे इसकी अन्बॉक्सिंग और इसकी टेस्टिंग तो इसका बॉक्स मैं आसे उपन कर लेता हूं दोस्तो अपने अभी तक चैटपटर टीवी को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्र हमें इसकी अंदर इस तरह का एक राइडर मिल जाता है तो इसे रख देते हैं यहां पर और गाइस यह है इसकी में वाली चीज बाइसाइकल तो गाइस पहले मैं आपको यह राइडर दिखा देता हूं यह देख सकते हो आप बहुत ही अच्छी प्लास्टिक का बनाया और देख सकते हो गाइस अब यह हर जगा से फ्लेक्सिबल है पीछे देखिए इसने एक बैग लगा रखा है और लिखा है इसके उपर यह इट स्पोर्ट तो आपने इसे देख लिया गाइस तो अभी आपको मैं साइकल दिखा देता हूं यह देखिए गाइस इस तरह की ए अब देख सकते हो और गाइस इसे यहाँ से लॉक करना होगा हमें यह देखिए हम लॉक कर लेते हैं यह हो गया लॉक अभी यह फोल्ड नहीं होगी यह लॉक हटाएंगे तो ही फोल्ड होगी गाइस तो आपको मैं डिटेल में दिखा देता हूं एक बार देख सकते हो आप यह है इसका handle guys आपको दिख रहा होगा मैं जब इसका handle turn करता हूँ तो यह tire नहीं turn होता है guys इसका यह एक minus point है सिर्फ handle ही turn होता है यह देखिए और देखिए यह है इसके brakes यह brakes बिल्कुल भी काम नहीं करते guys यह देख सकते हो आप यह सिर्फ design के लिए इस तरह से दिया गया है ताकि यह real bicycle लगे यह है tires एकदम जबर्दस tires है guys इसके पूरा rubber के बने हुए है यह बिल्कुल भी slip नहीं होगी नीचे हम जब चलाएंगे इसे तो यहाँ पे लिखा है sport bicycle देख सकते हो guys अच्छी स्खासी seat दी गई है और paddles और पीछे वाला tire भी एकदम गजब है यह देख सकते हो आप इस तरफ भी दिखा देता हूँ मैं आपको यह bicycle नीचे ना गिर जाए देख सकते हो आप supporting wheels भी दिये गए है और guys यह है इसका chain यह chain नहीं है guys यहाँ पर एक rubber दिया गया है यह देख सकते हो आप पीछे को tire को यहाँ से जोड देता है तो पैंडल्स पैंडल्स भी बहुत बड़िया है तो guys इसकी अंदर डालनी होगी हमें two batteries तो उससे पहले guys मैं आपको दिखा देता हूँ यह bicycle कितनी बड़ी है मैं मेरे RC car से compare करके आपको दिखाता हूँ तो आप यह देख सकते हो यह एक Ferrari car है तो इसका size मैं आपको बता देता हूँ यह देख सकते हो दोस्तों आप यह इससे दुगनी बड़ी है height में भी देखे कितनी जादा height है इस bicycle की वाउ एकदम जबर्दस bicycle बनाई है इन लोगों ने तो guys हम करते हैं अभी इसको इसके उपर बिठा देते हैं यहां से यह बैठ गया rider इसके उपर तो इसके handle यहां पर लगा देते हैं इसके हाथ में और यह वाला handle भी लगा देता हूँ मैं यह भी हो गया तो guys आप यहां पर देख सकते हो इसके legs foot के नीचे यहां पर देखिए इस तरह का एक दिया गया है ताकि हम इसको यहां पर इस तरह से लगा सके यह देख सकते हो आप इस तरह से क्लिक हो गया है यहां पर यह वाले leg को भी कर देते हैं ताकि यह easily इसके उपर बाइट सके और यह cycle चला सके अब देख सकते हो guys हमारी cycle कैसी लग रही है आपको एकदम real cycle और real rider चला रहा है जैसी लग रही है एकदम गजब है भाई बहुत ही जबरदस cycle है तो इसके अंदर आपको मैं दिखा देता हूँ दोस्तों यह देखिए यहां पर डालनी होगी है अमें two batteries तो फटा फट से two batteries भी डाल लेते हैं इसके अंदर guys यह मैं आपको नीचे भी चला के बताने वाला हूँ तो अब देख सकते हो यहां पर दिया गया इसका on off वाला switch तो इसे कर लेते हैं यहां से on यह देख सकते हो दोस्तों आप यहां नीचे एक light भी दी गई है यह देखिए एकदम गजब चलती है cycle वाउ वो तो इसे यहां से बन कर देता हूँ गाइस भाई तो दोस्तों अभी time हो चुका है shout out देने का कल वाली वीडियो पर किसने किसने comments किया किसने किसने likes किया देख लेते हैं और shout out देते हैं तो my dear friends आप जैसे यहां पर देख सकते हो यह है हमारी कल वाली वीडियो RC rock crawler rally car unboxing and testing आपने अभी तक यह वाली वीडियो नहीं देखिए तो तुरंट ही देखिए क्यूंकि गाइस यह जो rock crawler है एकदम जबर्दस वाली कार है तो इस पर देख सकते हो आप हमें मिले हैं 827 likes यह बहुत ही कम likes है दोस्तों आप यहां पर जादा से जादा likes और comment करेंगे तो guys मैं समझुगा कि आप मेरे work को appreciate करते हो और मुझे अपना दोस्त मानते हो तो दोस्तों आप कीजिए यहां पर जोर लगाकर likes और comments तो यहां पर आप देख सकते हो हमें मिले है 300 comments वा भई एकदम गजब 300 comments आ गए हैं हमें तो देख सकते हो guys आप लोगों ने कितने धेर सारे comments किये हैं तो दोस्तों इतने सारे comments को मैं अगर पढ़ने बैच जाओ और सभी को shout out दे दो तो guys यह video हो जाएगी एक से देड़ घंटा लंबी तो guys मैं क्या करता हूँ इसके अंदर से 30 names select करता हूँ और उनके नाम ले लेता हूँ तो guys मैं यहां पर बताना चाहता हूँ आपको जिन भी लोगों ने यहां पर किया है comment सभी को shout out और जिन भी लोगों ने किया है इस video को like सभी को shout out और सभी को बड़ा वाला thank you तो यह रहे वो names पहला नाम हिम पुत्रक किरन पुरोहित कांचा अलुराग रोनी राम अवतार प्रजापती रॉन गेमिंग लाइव यथार्थ जैस्वाल राशित शेक लेजन्ड गेमर दीपक बोसले विकी साहू प्रथम बंचाल राजेंदर ठाकूर अब देख सकते हो गाइस यह है वो names जिनके कमेंट्स मुझे आये थे बहुत पसंद तो अगर आपको भी चाहिए शोट आउट तो कीजिए गाइस एक अच्छा वाला कमेंट तो गाइस अभी टाइम हो चुका है इस बाइसाइकल को नीचे टेस्ट करने का तो चलिए इसे नीचे टेस्ट करते हैं गाइस और मैं आपको लास्ट में बताओंगा गाइस यह बैसाइकल आपको खरीदनी चाहिए कि नई खरीदनी चाहिए कि अच्छा आपको खरीदनी चाहिए कि अच्छा आपको खरीदनी चाहिए कर दो मिल जाता और एक remote controller भी तो और मज़ा आता guys पर इसके साथ कोई भी remote control नहीं मिलता है guys पर इसका price बहुत ही कम है guys 300 rupees में इतनी बड़िया चीज बहुत ही जबर्दस्त है अगर आप इसे buy करना चाते हो तो buy link नीचे description में दिया गया है आप वहाँ से buy कर सकते हो तो दोस्तों आज की video होती है यहीं पर समाप मिलता हूँ आपसे मैं कल वाली वीडियो में और एक धम्मा के दार टॉय के साथ तब तक के लिए बाई दोस्तों कर दोस्तों कर दोस्तों